हाय, मैं सविता savitakumariyadav, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को मालूम ही है कि केंद्रीय बाल विकास मंत्री श्रीमती स्मृति ईरानी जी के द्वारा आंगनवाड़ी बहनों को एक घंटे का कर्मी बताकर मजाक उड़ाया गया। वहीं समाज कल्याण मंत्री बिहार सरकार पटना माननीय मदन सहनी जी के द्वारा चार घंटे का कर्मी बताकर उनका माखौल उड़ाया गया। वास्तविकता तो यह है कि हमारी आंगनवाड़ी बहनें सरकार के विभागीय पत्रा अनुसार पाँच घंटे की कर्मी है। ऐसे तो आठ से दस घंटे भी कहना कम होगा, क्योंकि जितनी हमारी बहनें काम करती हैं उसको लेकर इन्हें दिन रात की भी कर्मी कहा जा सकता है। जहां एक तरफ अपनी मांगों के समर्थन में बिहार की आंगनवाड़ी सेविका सहायिका बहनें अनिश्चितकालीन हड़ताल पे हैं, वहीं दूसरी तरफ अखिल भारतीय आंगनवाड़ी कर्मचारी महासभा 18 अक्टूबर 2023 से असहयोग सत्याग्रह आंदोलन में उतरी हुई है। इस, इसी एवज में अखिल भारतीय आंगनवाड़ी कर्मचारी महासभा ने अलग-अलग पत्र बिहार सरकार और भारत सरकार के नाम लिखकर भेजी हैं, जिनका जवाब अभी तक उनके तरफ से नहीं आया है। कल के वीडियो में हमने आपको जो बिहार सरकार को पत्र दिया था वो पढ़कर सुनाया और आज के वीडियो में जो माननीय प्रधानमंत्री भारत सरकार को लिखकर दिया है वो पढ़कर सुनाने जा रही हूँ। आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि क्या ये महासभा द्वारा उठाया गया कदम सराहनीय है, सराहनीय है तो कैसे और नहीं तो कैसे। तो आइए।
तो आप देख सकते हैं कि अखिल भारतीय आंगनवाड़ी कर्मचारी महासभा तो आप देख सकते हैं कि अखिल भारतीय आंगनवाड़ी कर्मचारी महासभा के पत्रांक पचपन दिनांक सत्रह दस दो हज़ार तेईस के आलोक में माननीय प्रधानमंत्री जी भारत सरकार के नाम एक पत्र लिखा गया था, जिस पत्र में ये कहा गया है, सेवा में माननीय प्रधानमंत्री जी भारत सरकार, विषय हम आंगनवाड़ी सेविकाओं की कार्य प्रणाली को देखते हुए दक्ष कर्मचारी का दर्जा देने के संबंध में। महोदय, हम आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाएं पिछले करीब चार दशक से सरकार के स्तर से हमारे भविष्य के लिए बेहतर होने की उम्मीद में पूरी निष्ठा व ईमानदारी के साथ अपने मूल दायित्वों के साथ केंद्र व राज्य प्रायोजित कार्यक्रमों से संबंधित दी गई अतिरिक्त जिम्मेवारियों का निर्वहन करती आ रही हैं। विनम्रतापूर्वक हम आंगनवाड़ी कर्मचारी केंद्र व राज्य सरकार से अपने निष्ठापूर्ण सेवा दायित्वों के एवज में कृपापूर्ण दृष्टि की अधियाचना की, लेकिन हमें निराशा होना पड़ा। लोकसभा विधानसभा में हमारे हक के लिए आवाज़ उठी तो हमारे सेवा कार्यों को नज़रअंदाज कर दैनिक सेवा अवधि चार घंटे बताकर माखौल उड़ाया गया, जबकि विभागीय कार्यकलाप चार घंटा मूल दायित्व निर्वहन एवं आधा घंटा पहले और आधा घंटा बाद तक का मिला हुआ है, कुल मिलाकर पाँच घंटे। इसके अलावा गृह भ्रमण, गर्भवती प्रसूता महिलाओं की देखभाल, टीकाकरण, सूखा राशन वितरण, स्वास्थ्य विभाग के विभिन्न महत्वपूर्ण कार्यों के साथ अन्य कार्यों में भी हम अपना योगदान देते आ रहे हैं, जो केंद्र संचालन अवधि के बाद करते आ रहे हैं। कार्यालय बैठक, सेक्टर बैठक, स्वास्थ्य विभाग की बैठक, जिला स्तर पर बैठक में भी भाग लेते आ रहे हैं, जिसका हमें कोई यात्रा भत्ता आज तक नहीं मिला है। वास्तविक रूप से हम आंगनवाड़ी कर्मचारी प्रतिदिन 10 से 12 घंटे अपनी सेवा निष्ठापूर्वक देते आ रहे हैं प्रमाणिक रूप में। माननीय मंत्री श्रीमती स्मृति ईरानी जी के द्वारा हमारे लिए एक घंटा काम करती है कहकर मजाक उड़ाया जाता है। महोदय, आधी आबादी को उनका हक, महिला सशक्तिकरण की बातें बस दिखावा ही है। महोदय, आपसे हम उम्मीद रखते हैं आप हमारी स्थिति को समझते हुए उचित हक प्रदान करने के दिशा में पहल जरूर करेंगे। अब हम सभी एकजुट आंगनवाड़ी कर्मचारी समझ चुके हैं कि जब तक सरकार हमें कार्य के अनुरूप दक्ष पूर्णकालिक कर्मचारी के साथ उचित पारिश्रमिक नहीं देती, तब तक हम लोगों ने निर्णय लिया है कि सरकार के साथ असहयोग सत्याग्रह अभियान चलाया जाएगा। हमारी कार्यावधि चार घंटे बताई गई, फिर भी अतिरिक्त घंटे अतिरिक्त दायित्व क्यों हम निर्वहन करें? इसके तहत नियमित रूप से निर्दिष्ट चार घंटे के लिए आंगनवाड़ी केंद्र खुलेंगे और स्कूल पूर्व शिक्षा एवं पोषाहार वितरण कार्यक्रम पूर्ववत संचालित होंगे। हाजिरी नियमित रूप से बनेगी, लेकिन चार घंटे के अतिरिक्त असहयोग सत्याग्रह के तहत पोषण ट्रैकर पर डाटा संग्रह कार्य, टीकाकरण कार्य, परियोजना कार्यालय का दौरा एवं किसी प्रकार का प्रपत्र संग्रह व अन्य कार्यों का बहिष्कार किया जाएगा। घोषित असहयोग सत्याग्रह 18 अक्टूबर से सभी एकजुट सेविकाएँ संचालित करेंगी। भवदीय सविता कुमारी, प्रदेश महासचिव, अखिल भारतीय आंगनवाड़ी कर्मचारी महासभा, संलग्नक मुख्य सचिव बिहार पटना एवं निदेशक icds पटना के द्वारा निर्गत पत्र की छायाप्रति। प्रतिलिपि श्रीमती स्मृति ईरानी जी, माननीय मंत्री, महिला एवं बाल विकास, भारत सरकार।
तो हमने पूरा पत्र पढ़कर सुनाया, आप लोगों ने ध्यान से सुना। अब आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें कि ये कदम कैसा है और इस अभियान में आप लोग साथ होंगे, इस आंदोलन में साथ होंगे, इस सत्याग्रह में आप लोग साथ होंगे। अगर आप साथ होंगे और इस लड़ाई को अपना लड़ाई मानकर लड़ेंगे तो सफलता आपकी कदमों में होंगी। ये पूर्ण विश्वास के साथ हम कर रहे हैं। थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन आप सफल जरूर होंगे। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। फिर आगे के वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।